आज से कुछ चार पाँच साल पहले अगर आप टॉपर स्टॉक की बात करो तो शायद ही कोई टॉपर कभी प्रीवियस ईयर पेपर्स की बात करता हो। उस टाइम पे मैं G S one two three four के पेपर होने के बाद ये बताता था प्रूफ के साथ में, देखो ये क्वेश्चन ऐसे रिपीट हो गया, ये क्वेश्चन ऐसे रिपीट हो गया, ऑप्शनल में कैसे क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं। अपार्ट फ्रॉम that मुझे नहीं लगता शायद ही कोई ऐसा यूट्यूब चैनल हो या कोई कोचिंग हो जो बताती हो कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की क्या वैल्यू है। आज की डेट में कंडीशन ऐसी नहीं है। आपको अगर अपनी कोचिंग खोलनी है, यूट्यूब चैनल चलाना है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लो, शॉर्ट्स बनाओ, एक मिनट में एक वीडियो डिस्कस करो, क्वेश्चन डिस्कस करो, हो गया, आपका यूट्यूब चैनल चल जाएगा, ठीक ठाक चल जाएगा। अब इशू ये है कि जब इन्फॉर्मेशन ओवरलोड है, लाखों वीडियोज़ हैं लिटरली पी वाई क्यू पे, एलिमिनेशन टेक्निक्स पे, तो उन पे काम कैसे करोगे आप, कैसे आप यूटिलाइज करोगे, कैसे इस इन्फॉर्मेशन ओवरलोड से बचोगे। तो my name is Krishna, welcome to Synopsis IAS, और इस लेक्चर में हम कुछ वो सात आठ बातें करेंगे जो आपकी डेस्टिनी लिटरली चेंज कर देंगी। मैं लिटरली यहाँ तक बोलने वाला हूँ कि प्रीवियस ईयर को सबसे पहले रखो, बुक्स को और टेस्ट सीरीज़ को फेंक दो। बुक्स फिर भी आप रख सकते हो, करंट अफेयर्स फिर भी रख सकते हो, बट टेस्ट सीरीज़ सिर्फ दो चार बस। बात करते हैं इस पर। सबसे पहले ये दो चीज़ें आपको पता होंगी, ये तीन चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। सारी कहानी पॉइंट नंबर थ्री फोर फाइव में छिपी है, राइट। तो ये आप जानते हो कि Direct questions repeat हो गया, सीधे सीधे प्रीवियस ईयर से क्वेश्चन से ही रिपीट हो गया। मतलब क्या है, या तो सीधे पूरा पूरा क्वेश्चन उठा लिया, ए बी सी डी को ग्रुप कर दिया, ऑप्शंस वगैरह ऐसा कुछ कर दिया। जैसे इन्वायरमेंट में कुछ अभी क्वेश्चन पूछा था सी ओ टू का, राइट, कि ऑप्शंस ए बी सी डी को उसने ऑप्शन टाइप चेंज कर दिया था, एग्जैक्टली सेम क्वेश्चन है। इकोनॉमी में कई बार सेम क्वेश्चन पूछ लेता है, डिट्टो क्वेश्चन रिपीट कर दिया। एक तो ये हो गया, क्वेश्चन रिपीट हो गया। दूसरा कोई ऑप्शन रिपीट कर दिया, ठीक है। तो इसके लिए तो आपको आ, मैंने एक चीज़ बताई हुई है कि जब Direct questions रिपीटेशन आपको देखना है तो यहाँ जाओ, जितना पीछे जा सकते हो। इनफैक्ट आप एट्टीज़ नाइन्टीज़, यहाँ देखो एट्टीज़ एंड नाइन्टीज़ के लास्ट प्रीलिम से पहले का क्वेश्चन ये वीडियो है। तो ओल्ड क्वेश्चन क्यों इंपॉर्टेंट है, आप देख जाओ, जितने ज़्यादा से ज़्यादा आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कर पाओ उतना बढ़िया है। हमेशा Direct questions हिस्ट्री में, इकोनॉमी में, पॉलिटी में आपको फैक्चुअल वहाँ से रिपीटेड दिखेंगे जो अभी कहीं नहीं है। दूसरा, Direct questions repeat हो रहा है सॉल्यूशन से, यहाँ कैसे होगा। एक है number one, just you know the answer, कि आपको बस आंसर पता है बस। जैसे फॉर एग्जांपल अंडर टू कोएलिशन पूछा था, आपको ये पता है कौन सा इसमें सही है कौन सा गलत है, इसका हेडक्वार्टर अगर आपको पता था। नेक्स्ट एक दो साल बाद उन्होंने ये कहीं किसी ऐसे स्टेटमेंट में सेट किया, अगर आपको अंडर टू कोएलिशन पता था पूरा ऑप्शन सॉल्व हो रहा है। तो पहली चीज़ तो ये है कि बस आपको आंसर पता होना चाहिए, कोई एक्सप्लेनेशन नहीं चाहिए। फिर दूसरी चीज़, know something about the answer, कुछ पता हो, बहुत बेसिक रीडिंग कि अंडर टू कोएलिशन है पूछ लिया तो अब देख लो कि ये है क्या, होता क्या है, इसका एम क्या है, ऑब्जेक्टिव क्या है, कौन कौन इसके मेंबर है, हेडक्वार्टर क्या है, तीन चार चीज़ें। ये ऑलमोस्ट मेरे ख्याल से सब पढ़ लेते हैं। फिर इसके बियॉन्ड एक लेवल और कि एज लेना, आपने थोड़ा रिसर्च किया कि इसमें क्या क्या चीज़ें हो सकती है, ऐसे और कौन से सिमिलर ऑर्गेनाइजेशन है, ये हो गया, ये वन लेवल बेटर है, ये सब करते हैं। जैसे इससे क्या होगा फ़ायदा, फॉर एग्जांपल अग्नि टू पर दो हज़ार दो या तीन में क्वेश्चन पूछा, अग्नि फोर पर दो हज़ार चौदह में क्वेश्चन पूछा, तो इस साल उन्होंने अग्नि फाइव पे पूछ लिया आई सी बी एम, सिमिलर क्वेश्चन रेंज पे ही क्वेश्चन पूछा। तो इसका ये फ़ायदा, अगर आप रिसर्च करते हो तो आपको सिमिलर आने वाले टाइम में टॉपिक्स क्या है वो प्रिडिक्ट कर सकते हो। उसके लिए इधर उधर बिल्कुल ज्योतिष आने की ज़रूरत नहीं है, इतने में समझ आता है कि ये क्वेश्चंस, ये थीम्स चल रहे हैं न्यूज़ में, पूछेगा क्यों, क्योंकि पहले ऐसे ही क्वेश्चंस पूछे हैं। तो उसके लिए आपको प्रीवियस ईयर ही यूटिलाइज करने पड़ेंगे, किसी दूसरे के, इनफैक्ट मेरे भी वीडियोस पर आप रिलाई होकर नहीं जा सकते हो। प्रिडिक्शन आप कैसे सीखोगे? खुद मेहनत करके। दूसरों की बताई हुई चीज़ से आप सुन सकते हो, वाह वाह कर सकते हो, जब तक खुद उसमें अपना खून नहीं जलाओगे आपको प्रिडिक्शन नहीं आएगा, समझ नहीं आएगा। और एक बार आपने PYQ पढ़ना सीख लिया, समझ लिया कि examiner क्या चाह रहा है, बस PhD मत करना। चौथा क्या है, लोग PhD करने लगते हैं, वो मत करना, आपको ये समझ आने लगेगा क्या क्वेश्चंस रिपीट हो रहे हैं। मेंस में तो आप डिट्टो क्वेश्चन समझ लोगे क्या क्वेश्चन है, ऑप्शनल में आप डिट्टो समझ जाओगे कौन से 50 टॉपिक्स इंपॉर्टेंट है इस साल के लिए। खैर प्रीलिम्स से वापस आते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट कुछ चीज़ें, Forced mistakes by examiner. इसमें आप दो चीज़ें समझो। इसके लिए पहले आप ये समझो कि वल्नरेबिलिटीज़ क्या है, कौन से एरियाज़ हैं जो वल्नरेबल हैं, जहाँ पे examiner आपसे Forced mistakes करा सकता है, पहली चीज़। और दूसरा, how questions are framed, how questions framed, कैसे बनते हैं क्वेश्चंस। राइटिंग मेरी ऐसी है, झेल लेना। क्वेश्चंस कैसे फ्रेम्ड होते हैं, फ्रेम होते हैं, उसके लिए हम 18 टाइप ऑफ MCQ में जाएंगे। पहले हम समझते हैं एरियाज, वल्नरेबिलिटीज़ क्या है। वल्नरेबिलिटी आप समझते हो, जहाँ पे आपका सबसे ज़्यादा नुकसान कराया जा सकता है। तो कहाँ कहाँ क्वेश्चन गलत कराया जा सकता है, जैसे मान लो डेटा में करा दिया गलत, ठीक है, जैसे 40,000 करोड़ था किसी स्कीम में, उन्होंने क्या किया 400,000 करोड़ पूछ लिया। मैंने देखा कि हाँ ये तो पढ़ा हुआ सा लग रहा है, टिक मार दिया, देखा भी नहीं आ रही है तो डेटा गलत करा दिया। पढ़ा हुआ सा डेटा वहाँ गलत करा दिया, अलग नहीं 15 ही कर दिया। भाई इतना ही पता था कि 4 है, उसके आगे कुछ 0 है, उसके आगे करोड़ है, ऐसा ही कुछ था, मार दिया। इतना ही याद रखते हैं हम, जो विजुअल मेमोरी होती है इसी तरह काम करती है। पहला डेटा गलत करा दिया। दूसरा करेक्ट इनकरेक्ट में गड़बड़ करा दी। ये कैसे होती है करेक्ट इनकरेक्ट की गड़बड़, ये समझने के लिए मैं आपको यही दिखा देता हूँ टाइप ऑफ MCQ। अभी देखो इनकरेक्ट टाइप कहाँ कहाँ होते हैं। एक तो यहाँ लिखा होता है इनकरेक्ट, बता दो हमने क्या किया, ठीक है पढ़ लिया, ये फिर भी ओके। लेकिन इस तरह के भी क्वेश्चंस आपको दिखेंगे कि यहाँ तो लिखा है सेलेक्ट द करेक्ट आंसर और ऊपर क्या है which of the following is incorrect. Suppose अगर मैं ये बोल्ड वर्ड्स हटा दूँ ना और आपको ना समझ में आए, ऊपर आप पढ़ोगे भी नहीं कि इनकरेक्ट यहाँ लिखा है और नीचे करेक्ट लिखा है। भाई ये क्वेश्चन इनकरेक्ट पूछ रहा है, करेक्ट नहीं पूछ रहा है, ये ध्यान रखना। इस तरह की चीज़ों में आपसे गलती कराई जा सकती है। इसके अलावा कहाँ गलती कराई जा सकती है, आ, कुछ ऑप्शन एलिमिनेशन में। जैसे मैं आपको बताऊँ, एक क्वेश्चन देखते हैं तब आपको समझ में आएगा। जैसे ये वाला क्वेश्चन है, आपको लगता है कई बार कि ए करेक्ट है और हम टिक करते आगे बढ़ जाते हैं। इशू ये है, हो सकता है कि बी सी डी सब करेक्ट हो और डी सबसे ज़्यादा करेक्ट हो, तो examiner ने आपसे गलती करा दी। फॉर एग्जाम्पल जैसे ये क्वेश्चन पूछा था, यहाँ लैंड का ये क्वेश्चन करेक्ट है। सिस्टर स्टेटमेंट क्या होता है, दो जगह लैंड है तो उसमें से ही एक ऑप्शन करेक्ट होने के चांसेस है। खैर इस पर हम बात नहीं कर रहे, इसमें हमने क्या कहा वन करेक्ट है, ठीक है। मान लो इस तरह का क्वेश्चन होता, कि ये पूछा है और लैंड लैंड लिखा है, आपको पता था वापा लैंड से रिलेटेड चीज़ है, आपने देखा क्लासिफिकेशन अर्बन लैंड, ए पे टिक मार दिया, बी में भी कुछ लैंड का था, सी में भी कुछ कॉम्प्लेक्स था बहुत बड़ा था, आपने देखा अरे ये तो मेरा आंसर आ गया, बढ़िया, आंसर तो था डी। तो हमने क्या किया, सारे ऑप्शंस नहीं पढ़े, इसीलिए मैं कहता हूँ हंड्रेड परसेंट जो क्वेश्चंस हैं एलिमिनेशन से करो, बाकी तीन इंश्योर करो कि आपने एलिमिनेट कर दिए हैं, बाकी तीन गलत हो गए। एक और देखो इस टाइप का जैसे और क्वेश्चन है, जैसे मान लो ये क्वेश्चन नंबर टेन है, यहाँ पढ़ लेना। अगर इसमें एक option all of the above होता तो फिर वो सभी सही होते, राइट। अब यहाँ पे, यहाँ पे मान लो ऑल ऑफ the above बिल्कुल एंड में है तो ठीक है, लेकिन अब ये नहीं है, राइट। तो उस केस में आप क्या करोगे, आपको हमेशा सारे ऑप्शंस देखने हैं, सबका वेटेज चेक करना है, कौन कितना ज़्यादा करेक्ट है, उस बेसिस पे ही आप चीज़ें ठीक करोगे। एनिमल और फायर में किसकी ज़्यादा वैल्यू होगी, हर्बीवोर और फायर में किसकी ज़्यादा वैल्यू होगी, रेनफॉल, सॉइल, इस इन सबको आप जब तक कंपेयर नहीं करोगे, वेटेज नहीं देखोगे, तब तक आपका क्वेश्चन ठीक नहीं होगा। इसके बाद दूसरी चीज़ कि जो ये 18 टाइप ऑफ एमसीक्यू, ये मैंने वीडियो बनाया था, एक बार फिर देख लेना, 18 टाइप ऑफ एमसीक्यू इधर, 8 टाइप ऑफ एमसीक्यू इन सी सेट, ज़रूर देख लेना, इसके बिना कुछ होने जाने वाला है नहीं। जैसे आपसे कहा कि ये पेयर वाले क्वेश्चन पूछ लिए, तो ये नए क्वेश्चन है। अब देखो इसमें मैं आपको एक कैच बताता हूँ, पेयर वाले क्वेश्चन क्या पहली बार पूछे हैं, इससे भी पूछे, इससे भी डिफिकल्ट क्वेश्चन पूछे। पेयर वाले क्वेश्चंस का बाप है, पेयर में स्कोप है ब्लफ का। जैसे मैं बताऊं, यहाँ आप देखो कि ये दो करेक्ट हैं, only two pairs are correct. मान लो मेरे हिसाब से ये गलत है, ये गलत है, ये सही है, सही है, आंसर तो मेरा तब भी आ गया, ब्लफ किया मैंने तब भी मेरा एक्चुअल में आंसर गलत था, लेकिन मैं एग्जाम में ठीक कराया हूँ, ठीक है। इससे डिफिकल्ट क्वेश्चंस अगर आपको देखने हैं ना, ये देखो मल्टीपल स्टेटमेंट टाइप थ्री, यहाँ पर देखो आप पेयर वाले क्वेश्चन इसके चिल्ड्रन हैं, बच्चे हैं। यहाँ पर क्या, जब ऐसे क्वेश्चन पूछते हैं ना, समथिंग ऐसा दिया है, इनमें से कौन सा करेक्ट है, one only, two only, three only, none, सब कुछ आपको पता होना चाहिए। पेयर में आपके पास ब्लफ का ऑप्शन है, यहाँ आप ब्लफ सिर्फ और सिर्फ तब कर सकते हो अगर एलिमिनेशन हो, तो पेयर वाले में भी एलिमिनेशन तो होता ही है ना। अगर मान लो सब करेक्ट से हो, मैं क्या कह रहा हूँ, करेक्ट से हो या एलिमिनेशन का स्कोप ना हो, तो पेयर वाले क्वेश्चन तो इसके आगे कहीं नहीं ठहरते हैं। तो जब आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखोगे, ये तो क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे हैं, ये क्वेश्चन तो मैंने तब भी डिस्कस किया था कि जो ये वाले वीडियो में बात की थी। तो आप समझो इस वीडियो को आप हज़ार बार देख जाओ तो भी कम है, ये ध्यान रखना। Synopsis IAS को इग्नोर करने की गलती मत कर देना, सारी रिसर्च यही होती है। छः अटेम्प्ट में टाइम वेस्ट नहीं किया, तीन अटेम्प्ट दिए, तीन अटेम्प्ट में निकल लिए, बात करूंगा अभी इसमें बताऊंगा, ठीक है। खैर, तो इस तरह से ऑप्शन सेट हुए। बेसिकली कहानी क्या है, न्यू क्वेश्चन या न्यू ऑप्शन कैसे सेट होंगे, ये सेम रहेगा, ये सेम रहेगा, ये इतना तो सेम है, ये तो कांस्टेंट रहने वाला है। सारा एक्सपेरिमेंट कहाँ होगा, यहाँ।
कभी क्या करेगा वो इनको हटा के ए बी सी डी पूछ लेगा, ऐसे फैक्ट बेस्ड इस तरह से पूछ लिए, या इस तरह के इन्होंने क्वेश्चन पूछ दिए, या वन लाइनर पूछ दिए कि ए बी सी डी बता दो, नीचे से स्टेटमेंट हटा दिए, कुछ इस तरह की चीज़ें कर दी, राइट, कुछ भी इस टाइप की चीज़ें कर दी। देखो मैं आपको एक चीज़ बता दूँ, क्वेश्चन सेट कैसे होते हैं। एटलीस्ट Synopsis IAS में जब हम लोगों को हायर करते हैं, ट्रेनिंग देते हो, कैसे देते हैं, how to make test series, उसी का मॉड्यूल है ये। तो हम क्या कहते हैं उनको, सबसे पहले जो करेक्ट टेक्स्ट है, जो करेक्ट है बिल्कुल, वो आप या तो बुक से या हमारे कंटेंट से, इंटरनेट, जहाँ भी आपको ठीक लगे एज सच कॉपी पेस्ट कर दो जो आपने कंटेंट बना लिया। ये एक्सप्लेनेशन है। फॉर एग्जाम्पल ICBM पे मैं पूछ रहा हूँ तो सीधे यहाँ जो जो इन्फॉर्मेशन दी है हंड्रेड परसेंट करेक्ट है, ठीक है। अगर आपको नहीं समझ में आ रहा, क्वेश्चन कुछ ऐसा होता है ना कि ये क्वेश्चन दिया है, नीचे आंसर लिखा होता है, एक्सप्लेनेशन, तो मैं इसकी बात करूँ। सबसे पहले हम एक्सप्लेनेशन डाल देंगे, राइट। ये वे आउट है सिनॉप्सिस में जल्दी फटाफट क्वेश्चन बनाने का। अदरवाइज लोग क्या करते हैं कि सौ, दो सौ, पाँच सौ रुपये चार्ज करते हैं एक एमसीक्यू बनाने का। भाई ये सीख लो, दस रुपये बना के ले लोगे आप, ठीक। तो हमने क्या किया, ये हंड्रेड परसेंट करेक्ट है। फिर हमने क्या कहा स्टेप टू में, select question type and copy paste, मतलब मैं ऊपर जो भी ये क्वेश्चन है ये वाले, ये वाला टाइप चूज़ करूँ, ये कोई से जो मेरी मर्जी, ये वाला टाइप कर लूँ, ये वाला कर लूँ, मेरी मर्जी में किस टाइप का ऑप्शन एक चूज़ करना चाह रहा हूँ, मैंने एक क्वेश्चन टाइप चूज़ कर लिया। चलो जैसे हमने यहाँ मल्टीपल स्टेटमेंट टाइप एक चूज़ किया और एक ए एंड बी टाइप, इस टाइप का हम चूज़ करते हैं। नाउ मैंने क्वेश्चन से कुछ पॉइंट्स उठाए, frame the question using statement. जो ये पॉइंट्स थे यहाँ से मैंने कुछ स्टेटमेंट्स उठा लिए, जैसे मैंने कहा कि अग्नि फाइव I C B M है प्लस न्यूक्लियर वॉरहेड को ले जा सकती है, इस तरह से मैंने चार स्टेटमेंट बनाए, चारों सही हैं। क्वेश्चन रेडी है मेरा, by default all the options are true यहाँ पर, ठीक है। अब लेकिन यहीं पर मैं देख लो, आपको एलिमिनेशन गलत कराना हो, यहाँ लिखा ओनली, हाँ भाई ये चीज़ सही है। अभी हम बात करेंगे एलिमिनेशन टेक्निक्स, अगर आपको एलिमिनेट करानी है तो उसका तरीका क्या है, आप जो ये एक्सट्रीम वर्ड्स हैं जिन पे लोग प्ले करते हैं उनको खत्म कर दो। खैर अभी थोड़ी देर में बात करेंगे नेक्स्ट पॉइंट में, राइट। तो हमने इस तरह से पॉइंट्स उठाए जो हंड्रेड परसेंट करेक्ट है और इसमें से बाय डिफॉल्ट इसका आंसर है डी, राइट। या फिर हमने दूसरे टाइप का स्टेटमेंट का A and B type question बनाया, यहाँ यहाँ सब कुछ ठीक था, बाय डिफॉल्ट इसका आंसर है सी। अब आप ओनली पे जाओगे तो इसका आंसर आप गलत कराओगे, ठीक है। एक्सप्लेनेशन अभी भी सेम है। अब मैं क्या करूँगा नेक्स्ट स्टेप में, I will do the word play. क्या करूँगा मैं, ठीक है। Uh, हमारा क्या इशू क्या था अभी, सारे ऑप्शन ट्रू है। हमने कुछ वर्ड प्ले की, कुछ स्टेटमेंट गलत कर दिया, कुछ करेक्ट इनकरेक्ट कर दिए, कुछ एक्सट्रीम वर्ड्स ले आए, डेफिनेशन चेंज कर दी, जो मैच the following था वहाँ स्टेटमेंट एक्सचेंज कर दिया, डेटा चेंज कर दिया, बाकी जितनी भी चीज़ें इनको कर दिया। अब इसको इंप्लीमेंट करके देखते हैं किस तरह ये क्वेश्चन दिखेगा। मैंने क्या कहा, जो ये लाइन टू थी यहाँ से मैंने फ्रांस हटा दिया, यहाँ आईसीबीएम को एसएलबीएम ये चेंज कर दिया, ठीक है, बाकी सब ठीक है। उसके हिसाब से मेरा आंसर डी से सी हो गया, राइट। एक्सप्लेनेशन अभी भी ठीक है, ओनली अभी भी लिखा हुआ है।
तो ये उस लॉजिक से ठीक नहीं हो रहा है ओनली कि यहाँ ओनली लिखा हुआ है, यहाँ फ्रांस अगर लिखा होता तो आप गलत करके आते, ऐसे अभी हम देख रहे थे पहले ओरिजिनल क्वेश्चन में, राइट। बट एक्सप्लेनेशन अनचेंज रहेगा। अगेन सेम वे में मान लो यहाँ मैं करेक्ट के बदले इनकरेक्ट कर दूँ तो जो सी आंसर था वो डी हो गया, इन दोनों में चेंज हो गया, राइट। तो आपको ये चीज़ें ध्यान रखनी है, क्वेश्चंस कैसे सेट होते हैं। ऊपर की चीज़, ये सब चीज़ें सेम रहेंगी, जो मेन वर्ड प्ले होना है, सारी चीज़ होनी है, इनमें ही होनी है। I hope आप ये चीज़ समझ रहे होगे कि पेयर वाले क्वेश्चन पूछ ले, कल कोई से पूछ लेगा। नाइन्टीज़ में ये क्वेश्चन पूछते थे कि यूपी का मैप दे दिया, यहाँ one two three four four location दे दी, यहाँ वन लिख दिया, टू लिख दिया, थ्री लिख दिया, फोर लिख दिया, यहाँ चार जगह के नाम लिख दिए, अब मैच करो कौन सा है। वो भी तो पेयर वाला ही क्वेश्चन है ना, चीज़ समझो, वो थोड़ी बदल रही है, राइट। तो अगली चीज़ कि एलिमिनेशन टेक्निक्स काम करेंगी या एलिमिनेशन टेक्निक्स एलिमिनेट हो गई हैं, आंसर इज़ यस। अगर यूपीएससी का एग्जाम यूपीएससी लेवल का ही है तो एलिमिनेशन टेक्निक्स हमेशा काम करेंगी, कभी एलिमिनेट होंगी नहीं। एक चीज़ समझो, बला क्या है, एलिमिनेशन टेक्निक्स आई कहाँ से, कहाँ से आई? आजकल आप यूट्यूब पे वीडियोस देखो, बड़े बड़े टीचर, छोटे छोटे यूट्यूबर, बड़े बड़े यूट्यूबर, सब कहते हैं मेरी रिसर्च है, ये मेरा मेथड है, राइट। सबने बैठ के खुद रिसर्च कर ली। भाई जितना मुझे पता है, देखो मैंने तीन अटेम्प्ट दिए हैं, बहुत सीरियसली अटेम्प्ट दिए हैं, मजाक में नहीं दिए। अभी आपको मार्कशीट दिखा दूंगा थोड़ी देर में, देख लेना, ठीक है। All India one of the highest marks है, तीन सौ प्लस ऑप्शनल में है, ये समझो। तो जब मैं प्रिपरेशन करता था 2016, 17, 18, तो ये एलिमिनेशन टेक्निक किस चिड़िया का नाम है पता भी नहीं था हमें, होगा कुछ लोगों को पता, हमें नहीं पता। विजन पे एक टॉपर टॉक दिखी थी A I R nineteen, I think Abhijeet Sinha नाम था बंदे का। तब मैं पहली बार देखा यार ये भी क्या बला है। उसने जैसे कुछ चीज़ें बोली कि आई थिंक खराई कैमल की बात की थी कि खराई है, खराई को खड़ाई बोलो, खड़ा होगा, खारा होगा, इसमें खारा आप सोचोगे फिर उससे सी पे जाओगे, भाई टोटली वाइल्ड गेस। मैं कहा यार ये तो मेरे बस की चीज़ नहीं है। फिर एक कोई ए I R four madam है, वो मैना की चोंच से कुछ क्वेश्चन सॉल्व कर रही थी। यार मेरे को इतनी चीज़ें नहीं आएंगी एग्जाम में कि मैं मैना की चोंच को ऑब्जर्व करूं बैठ के। आप हो सकते हो बर्ड वॉचर, आप हो सकते हो मेडिकल साइंस से, मुझे नहीं समझ आता और मुझे नहीं समझ में आ रहा, इसका मतलब मैक्सिमम यूपीएससी लोगों को तो नहीं समझ में आता, राइट। तो टोटली वाइल्ड गेस चल रहे थे उस टाइम पे। ये 2017, 18, 19 की बात है। उस टाइम पे जो मैं बताऊं पहली बार एलिमिनेशन टेक्निक चली थी, हो सकता कहीं और हो, जो मोस्ट पॉपुलर ये शुभम सिंह थे, नॉट इवन मी। मैंने तो सारी एलिमिनेशन टेक्निक्स या तो शुभम सिंह से सीखी है या फिर यूट्यूब पर आज भी जो लोग अलग अलग तरीके के वाइल्ड गेस करते हैं वहाँ से सीखी है। Shubham Singh six out of six prelims qualified थे, तब इन्होंने MSGP Course निकाला था फ्री। तब मैं कहा यार ये भी चीज़ होती है, I was mesmerised कि यार ये चीज़ें थी तो मैं क्या कर रहा था। और आप ये समझो कि जब हमें एलिमिनेशन टेक्निक्स नहीं पता थी तब भी three out of three prelims निकाले थे, चौथा पांचवा छठा दिया नहीं, इतना टाइम था नहीं लाइफ में वेस्ट करने को।
राइट। तो एलिमिनेशन टेक्निक्स वर्क करेंगी। एलिमिनेशन टेक्निक को एलिमिनेट करने का तरीका क्या है, खत्म कब होंगी? या तो उन टेक्निक्स को गलत प्रूव कर दो जिन पे क्वेश्चंस बन रहे हैं, जैसे एक्सट्रीम वर्ड्स को, एक्सट्रीम वर्ड्स हैं उनको ठीक करा दो, ऑल ऑफ the above है साइंस टेक में उसको आप गलत करा दो, डेटा ठीक करा दो। बट उसमें यूपीएससी के सामने एक चैलेंज आएगा कि भाई आप एसएससी से और यूपीपीएससी से अलग कैसे हो। एसएससी में एग्जाम आता है ना कि यहाँ की जनसंख्या कितने नंबर देते हैं, एंड में 41 लिख देते हैं, यहाँ 42 लिख देते हैं, यहाँ 43, 44। अब बताओ, तो यूपीएससी को रेलेवेंट रहने के लिए एलिमिनेशन टेक्निक्स रहेंगी, कुछ और जगह काम करना पड़ेगा। तो जब प्रीवियस ईयर से एक तो आप ये समझ रहे हो, अब इंपॉर्टेंट थीम एंड टॉपिक ये क्या बोला है, जैसे एक बात करते हैं, हाँ एलिमिनेशन टेक्निक में एक और चीज़ बता देता हूँ आपको। जब भी मैं एमएसजीपी पढ़ाता हूँ, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पढ़ाता हूँ, तो आंसर पहले सॉल्व करता हूँ, बाद में ज्ञान पेलता हूँ। आपको दिखा देता हूँ दोगलापन वीडियो मेरा खुद, ये वाला दोगलापन इन प्रीलिम्स देख लेना। यहाँ ना मैंने चीख चीख के बताया था कि एलिमिनेशन टेक्निक में आंसर वगैरह बाद में बताता हूँ, पहले ये यहाँ पे मैंने सॉल्व किए हुए हैं कि इसका ए, इसका डी, इसका ए, ये पहले किया हुआ है कारस्तानी। और ये एक सीरियस एस्पिरेंट की कहानी है जो मजाक में एग्जाम नहीं देता था, मजाक में आपको पढ़ाता भी नहीं है। अगर हम ये कर सकते हैं तो बाकी समझो लोग क्या कर रहे हैं। अभी 2014 का पेपर, वो तो आप लोगों को आज ऐसा लगता है कि बहुत हलवा रहा होगा, है ना, वो मैं सॉल्व कर रहा था, एलिमिनेशन टेक्निक लगाई, क्वेश्चन रॉन्ग कर दिया। तो ऐसा नहीं है यूपीएससी का किसी भी साल का पेपर ईजी नहीं था। अभी इनफैक्ट आपके पास थोड़ा फिर भी एज है कि आज की डेट में आपके पास 25-30 क्वेश्चन एलिमिनेशन से सॉल्व हो जाते हैं। पहले ये सब कुछ नहीं होता था। पहले क्या था, थीम एंड टॉपिक ये चलती थी। जैसे मैं बताऊं, इस बार नाइजर सीड आया क्वेश्चन, नाइजर सीड क्यों आना चाहिए था, एमएसपी पे क्वेश्चन था, क्वेश्चन देखते हैं उस पर बात करते हैं। ये क्वेश्चन पूछा है इन्होंने नाइजर सीड पे। अब नाइजर सीड क्या बोला है, क्यों पढ़ोगे भाई आप? तो difficult question, no doubt, easy question तो नहीं है। क्वेश्चन क्या था, government of India provides MSP for niger seeds, पता नहीं हमें। नाइजर एक खरीफ क्रॉप है, पता नहीं हमें। कुछ ट्राइबल लोग नाइजर सीड ऑयल यूज़ करते हैं, हाँ ये ठीक है कि अगर नाइजर सीड से ऑयल बनता होगा तो कुछ लोग यूज़ कर लेते होंगे, तो थ्री ठीक है, बट क्या आंसर ठीक हो रहा है, नहीं हो रहा है। पेयर वाला क्वेश्चन है भाई। ये ना एक वेबसाइट है, यहाँ आप देखो, इस वेबसाइट पे आप देखोगे एग्जैक्टली खरीफ क्रॉप क्या है, फार्मर्स पोर्टल, ठीक है। एमएसपी किस पे दी जाती है, गवर्नमेंट किस पे देती है, खरीफ क्रॉप लाइन से लिखी है, खरीफ क्रॉप में यहाँ यहाँ देखो लास्ट वाली नाइजर सीड है, ये रही। रबी क्रॉप्स पे किस पे एमएसपी मिलती है, ये रही। अदर क्रॉप्स क्या है, कोपरा, डीहस कोकोनट, ये को, कोपरा मतलब गोला जूट, ये। तो इस वे में आप देखोगे क्वेश्चंस दिख रहे हैं। अब इस पर करना क्या है, अब हम लोग एम पी एच डी करने बैठ जाएंगे कि ऐसा क्वेश्चन पूछ लिया। भाई आपको ये पता है खरीफ क्रॉप एमएसपी इन पे ले रहा है, एमएसपी पे लगातार अलग अलग चीज़ों पे क्वेश्चन पूछे, उठा के देख लो क्या पढ़ना है, चार पांच चीज़ें पढ़नी है। नाइजर सीड कल्टीवेशन एरिया क्या है, मैप रट लो, फिजिकल कंडीशन याद हो जाए तो ठीक है, नहीं हो जाए तो ठीक है। बाकी क्या नाम है, रामतिल है, खरादी है, नाइजर है, यूजेस क्या है, ऑयल है, प्रोडक्शन इंडिया कितना होता है। अगर आपने कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन पढ़ ली, टेबल में डाल के पढ़ लो, जैसे पढ़ना है वैसे पढ़ लो, राइट। सेम वे में आप इस तरह से चीज़ें कर सकते हो।
तो जो लोग कहते हैं ना कि मुझे सपना आ जाना चाहिए था, हाँ भाई, जब एमएसपी पे लगातार क्वेश्चन पूछ रहा है, एमएसपी पे लगातार क्वेश्चंस पूछ रहा है, तो आप एटलीस्ट देख लो जो वो क्रॉप्स है उनको भी अपने रेगुलर क्रॉप्स में ऐड कर लो, ये भी आपका सिलेबस हो गया है। कुछ नहीं होगा ना, एमएसपी इतना तो ध्यान रहेगा कि ये खरीफ क्रॉप है, ज़्यादा डिटेल में नहीं जाओगे तो। तो इन चीज़ों से उस टाइम पे जब ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और एलिमिनेशन टेक्निक्स नहीं थी, तब हमने क्या किया था, कुछ टॉपिक्स निकाले थे जिनको हमने कहा 20 20 50 50 series, वो आज भी रेलेवेंट है। ये लिस्ट देख लो, शायद मैंने अपडेट भी नहीं की है बहुत ज़्यादा। आप देखो यहाँ पर, जैसे for example art and culture, देखो यहाँ पे वन लाइनर नहीं आते हैं आर्ट एंड कल्चर से, एडमिनिस्ट्रेशन से जो एडमिनिस्ट्रेशन हो गए या डायनेस्टी के हेड्स हैं उनसे क्वेश्चन नहीं आते हैं, मैप पे क्वेश्चन नहीं आ रहे, कैपिटल पोर्ट पे क्वेश्चन नहीं आ रहे, विजयनगर एम्पायर पे क्वेश्चन नहीं आया है, लिटरेचर पे क्वेश्चन नहीं आया है, फिलोसफी में जैनिज्म बुद्धिज्म ऑल्दो एक डिफिकल्ट टॉपिक है बट आता है, रॉकेट आर्किटेक्चर से इस साल क्वेश्चन नहीं आया, इन चीज़ों से क्वेश्चन नहीं आते। आप टॉपिक देखो यहाँ पर, टॉपिक लिस्ट देखो, इस पर बात करेंगे हम अलग अलग। ये चीज़ कभी चेंज नहीं होगी। यूपीएससी जिस दिन इन टॉपिक से क्वेश्चन पूछना बंद कर देगा उस दिन उसके पास टॉपिक्स ख़त्म हो जाएंगे। इंटरनेशनल रिलेशन, यार इंपॉर्टेंट प्लेसेस इन न्यूज़, ये तो मैप का पार्ट होना चाहिए था ना, लेकिन आईआर का पार्ट क्यों है? क्योंकि कॉन्फ्लिक्ट हो गया कहीं, कहीं कूप हो गया, इसी बार देखेंगे कहीं पे आप देखोगे कॉन्फ्लिक्ट के बाद फूड क्राइसिस हो गई, इन सब चीज़ों की वजह से कोई जगह न्यूज़ में आ जाती है। वेस्ट एशिया अलग से न्यूज़ में रहता है, इस वजह से ये चीज़ें न्यूज़ में रहती हैं, उन पर क्वेश्चंस बनते हैं। तो इससे आप क्या करोगे, इंपॉर्टेंट थीम टॉपिक आप दो तीन चीज़ें देखोगे, प्री के लिए भी कॉमन है, मेंस में जीएस और ऑप्शनल के लिए भी कॉमन है। आप क्या देखोगे, कौन से टॉपिक लगातार रिपीट हो रहे हैं, तो आप देखोगे टॉपिक, जैसे एमएसपी एक टॉपिक है, चंपारण मूवमेंट एक टॉपिक है, सत्याग्रह कोई हो गया तो वो एक टॉपिक है, सूरत स्प्लिट एक टॉपिक है, ये टॉपिक हो गया। दूसरा थीम, जो अभी हमने 20 20 50 50 series के टॉपिक्स देखे, constitutional development in British India एक थीम है, उस पर क्वेश्चंस पूछेगा, उसमें मल्टीपल सब टॉपिक्स हैं, राइट। बट एमएसपी एक थीम नहीं है पूरी, एमएसपी में पूछ रहा है तो आप पढ़ लो ये कि हाँ इससे रिसेंटली क्वेश्चंस पूछ रहा है। तो ये तब की बात है जब हमें ये तो नहीं पता था कि पीवाईक्यू प्रीलिम्स में रिपीट होते हैं बट मेंस में रिपीट होते हैं उस टाइम पे। मैं आपको मार्कशीट दिखा देता हूँ, देख लो रिजल्ट क्या आता है। एक काम करना, ये वीडियो सर्च करना यूट्यूब पर, गाइडेंस सीरीज प्लेलिस्ट में मिलेगा स्कैम ऑफ आंसर राइटिंग, इसमें तीन मार्कशीट दिख रही हैं 2016, 17, 18, राइट। अ, मेरी जो कैटेगरी है वो ओबीसी है, बट मैं ओबीसी का रिजर्वेशन कभी नहीं लेता हूँ। जनरल कैटेगरी से मैंने हमेशा एग्जाम दिया सिविल सर्विसेज का, ओबीसी हमेशा क्वालिफाई किया, जनरल से हमेशा रह गया है। अब देखो 2016 में एसए में प्रीवियस ईयर किए 138 मार्क्स हैं, जीएस फोर में थोड़े बहुत किए 100 है, उस साल के हिसाब से अच्छे मार्क्स नहीं है ये 100। ऑप्शनल में ज्योग्राफी में 96 121 घटिया मार्क्स हैं, ये ध्यान रखना, 96 है यहाँ पर, यहाँ 120 के आसपास है। ये जो मार्क्स हैं ये विजन की टेस्ट सीरीज़ की देन है, तो उस टाइम हाई मार्किंग हुई थी तो बहुत बढ़िया मार्क्स तो ये नहीं थे। अगले साल के अगर मार्क्स देखें, ये 2017 की मार्कशीट है, एसए में 138 से 149 नंबर बढ़े हैं।
यहाँ प्रीवियस ईयर नहीं किया, एट्टीज़ में नंबर हैं, यहाँ प्रीवियस ईयर कर लिया था, उस साल के ए I R one से ज़्यादा नंबर हैं, उस साल के one of the best marks में से नाइन्टी सिक्स थे, ए I R one के शायद नाइन्टी फाइव या नाइन्टी फोर मार्क्स थे। ऑप्शनल वन सेवेंटी सिक्स, वन थर्टी कैसे? ये तो वन ट्वेंटी से वन थर्टी हुए, ये नाइन्टी सिक्स से वन सेवेंटी सिक्स, वन सेवेंटी फाइव कैसे हो गए? अगेन नेक्स्ट अटेम्प्ट में अगर आप देखो टू थाउजेंड एटीन का, यहाँ भी आपको सिमिलर कहानी मिलेगी। जो वन थर्टी एट से कहानी वन फोर्टी नाइन पे पहुंची थी वो वन फिफ्टी पहुंच गई। यहाँ कहानी एट्टी से और सेवेंटीज़ में चली गई, यहाँ स्टेबल है, यहाँ वन फिफ्टी सिक्स, यहाँ वन वन फोर। ये ऐसा नहीं है कि उस बार कुछ गड़बड़ कर दिया था, उस बार एवरेज मार्किंग कम थी। समझो ना, एक साल मैं कह रहा हूँ जी एस फोर में हंड्रेड मार्क्स हैं, वो कम है, नाइन्टी सिक्स मार्क्स हैं वो ज़्यादा है, तो उस साल की एवरेज मार्किंग के हिसाब से ये all India one of the highest है, राइट। ये नॉट क्वालिफाइड है, यहाँ देख लो एन क्यू का मतलब नॉट क्वालिफाइड होता है, मुझे कोई शौक नहीं बताने का, बस कट ऑफ आप मैच कर लेना एक बार कुछ दस ग्यारह नंबर से ऐसे कुछ रुकी, एक बार छः नंबर से, ती, उस तीन अटेम्प्ट के बाद छोड़ दिया कि अब नहीं, बस मेरे लिए एग्जाम नहीं बना है, मेरे पे ऑलरेडी बढ़िया सर्विस है, क्या ही करूँगा इसका एग्जाम का। बस हम इतने बेवकूफ़ थे कि paper one, G S paper one, paper two, paper three में भी पी वाई क्यू रिपीट हो सकते हैं, वो हमने सोचा ही नहीं कभी। उसमें क्या है, हम लोग बुक्स पहले पढ़ते थे, बुक्स से पहले करंट अफेयर्स पे डिपेंडेंट थे, भाई पागल हो रखे थे हम लोग कि G S one two three current affairs से कवर कर रहे हैं, तो वो मेंस में भी नहीं करना है, प्रीलिम्स में भी नहीं करना। आज की डेट में आपके पास ये चीज़ें हैं, मैं बार बार कह रहा हूँ, Synopsis IAS की वेबसाइट पे जाओ, खुद नोट्स बना लो, परचेज नहीं करना मत करो। अब अगली चीज़, कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, सिक्सटी, सेवेंटी, एट्टी, नाइन्टी कितने करने हैं यार। क्वेश्चन पेपर का लेवल देखो ना, क्या लेवल है। आप एक चीज़ समझो कि मान लो कट ऑफ है आपकी, कट ऑफ क्या होती है, number of easy question, number of easy question. अगर इजी क्वेश्चन चालीस पैंतालीस आ रहे तो कट ऑफ भी उसके आसपास है। कितने तो वीडियो बनाए कट ऑफ कैसे डिसाइड हो रही है, कट ऑफ कैसे डिसाइड हो रही है। अब मान लो आप थ्री सिली मिस्टेक्स कर रहे हो, तीन सिली मिस्टेक कर दी। सिली मिस्टेक मतलब जो आता हुआ क्वेश्चन था वो आपने गलत कर दिया, जो सबको आता है वो आपने गलत कर दिया। ऐसा नहीं कि जो एनसीईआरटी में लिखा है बस लक्ष्मीकांत में नहीं है उसे मैं इजी क्वेश्चन नहीं मानता। हिंदू में जो आ गया बट कहीं कोचिंग के रेगुलर करंट अफेयर्स में नहीं है, वो इजी क्वेश्चन नहीं है, उनको आपने गलत कर दिया, उसे मैं कहता हूँ सिली मिस्टेक। तीन सिली मिस्टेक मतलब माइनस एट मार्क्स। कैसे माइनस एट मतलब तीन में जो प्लस सिक्स होने थे वो आपके नेगेटिव हो गए और माइनस टू, तो total minus two minus six, total minus eight होता है। तो कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट करने ये देखो कि क्या अटेम्प्ट करना ही है। ऐसे कौन से क्वेश्चन हैं जो इजी आपको लग रहे हैं जो आप अटेम्प्ट कर दोगे किसी भी वे से, चाहे एलिमिनेशन से करो, चाहे नॉलेज से करो, चाहे जैसे करना है वैसे करो। दूसरा, क्या अटेम्प्ट कर सकते हैं, मतलब कर सकते हैं को मैं एलिमिनेशन में नहीं मान रहा हूँ, कर सकते हैं मतलब आप चार ऑप्शन थे, आपने दो एलिमिनेट कर दिए, चार ऑप्शन में से एक एलिमिनेट कर दिया, तो अभी आपके ऊपर है, आपकी श्रद्धा, आपको अटेम्प्ट करना है तो ठीक है, नहीं करना तो छोड़ दो। तीसरा, क्या छोड़ देना है, ये भी ध्यान रखो। बस आपका प्रीलिम्स में जो ये डाउट है ना कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट करने, वो सॉल्व हो जाएगा। अब सबसे बड़ी चीज़ जो आपकी लिटरली कहानी इधर की उधर करने वाला, हम कैसे पढ़ते हैं, बुक्स पढ़ते हैं सबसे पहले, फिर टेस्ट सीरीज, फिर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, अगर टाइम मिला तो। ये तो अब थोड़ा बहुत लोग देख लेते हैं कि ठीक है दो चार साल के देख लेना, दस साल के देख लेना। ऊपर से कुछ और लोग करंट अफेयर्स पहले, फिर बुक्स पे आते हैं। उस लोग में मैं भी आता हूँ, मेन्स में ये हरकतें अभी तक लोग करते हैं। तो भाई इस चीज़ को छोड़ो, अपना जो ट्रेंड है ना ये बनाओ। प्रीवियस ईयर सबसे पहले, बुक्स, टाइम मिले तो बुक्स के साथ करंट अफेयर्स, राइट, फिर टेस्ट सीरीज। वो सिर्फ एक चीज़ के लिए दो से चार से छः टेस्ट सीरीज लगा लो। मार्केट में जाओ, चार अलग अलग कोचिंग के दो दो फुल लेंथ टेस्ट उठा लाओ, जस्ट एक चीज़ के लिए, अपना टाइम ऑप्टिमाइज करने के लिए, एग्जाम सेटिंग में बैठने के लिए। That's it, खत्म। अगर इतना आप कर गए हो तो आपको समझ में आ जाएगा कि कैसे यूपीएससी निकालना है। इस वीडियो से आपको थोड़ी भी दिक्कत हो कमेंट सेक्शन में बिल्कुल बताना, थोड़ा भी पसंद आया हो तो ध्यान रखना इस वीडियो को आप बिठा लो अपने माइंड में। एटलीस्ट लास्ट वाली चीज़, जब आप प्रीवियस ईयर कर जाते हो ना फोर्टी फोर्टी फाइव ईयर्स के, तो बुक्स की नीड भी नहीं पड़ेगी आपको। Ancient, medieval, art and culture, इसमें सिर्फ फैक्ट्स बचते हैं, उसके बाद कुछ नहीं बचता। इन्वायरमेंट, सिर्फ फैक्ट बच जाते हैं, पीवाईक्यू प्लस फैक्ट्स, और फैक्ट्स तो आप जानते हो, कुछ भी कर लो फैक्ट कभी खत्म होंगे ही नहीं, पता नहीं कहाँ से पूछ ले। तो अगर टाइम नहीं है, आज है भी टाइम है, कोई भी प्रीलिम्स हो, अगर आप बिल्कुल बिगिनर नहीं हो कि आपने अभी ये भी नहीं पढ़ा कि कॉन्स्टिट्यूशन में इंडिया that is Bharat, वो इंडिया का भी नाम है, या फिर आपको ये भी नहीं पता कि आर्टिकल नाइनटीन क्या है, आर्टिकल फोर्टीन क्या है, थोड़ी भी बेसिक नॉलेज हो गई तो सीधे इस वे में प्रिपरेशन करो। So thank you for watching. I hope कि आपको लेक्चर समझ आया होगा, पसंद आया होगा, एंड ये तो ठीक है, ये वाले वीडियोस ज़रूर देख जाना। Type of MCQ, C set में कैसे क्वेश्चंस हैं, सिली मिस्टेक्स कैसे अवॉइड करनी है, पुराने क्वेश्चंस का क्या रोल है, कैसे ट्रेंड चेंज होते हुए भी क्वेश्चन वही आ रहे हैं, ये दोगलापन वाली बात मैंने करी थी, बाकी यहाँ देख लेना। शुभम सिंह, याद रखना, be grateful to him, right. So thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।